आपात स्थिति लगाकर इंदिरा जी ने तो हत्या की थी। अब उसी का दूसरा रूप अभी का Congress भी वही काम कर रही है।
तमाम तरह के अधिकारों पर पाबंदियां लगा दी गई, जिसका नतीजा हुआ कि Congress पार्टी आपातकाल की पर्याय बन गई और आज पूरे देश में Congress पार्टी का कोई नाम लेवा नहीं है।
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। आज के ही दिन यानी कि 25 जून साल 1975 में Congress पार्टी ने आपातकाल लगाई थी, जिसको लेकर अब एनडीए की तरफ से जोरदार हमला बोला गया है और ये कहा है कि ये Congress पार्टी कभी भी सुधर नहीं सकती। ऐसे में क्या कुछ कहना है bjp के प्रवक्ता रामसागर सिंह का और साथ ही साथ jdu के प्रवक्ता अरविंद निषाद ने किस तरह से Congress पार्टी पर हमला बोला है, साथ ही देश को बर्बाद करने के लिए लोगों को परेशान करने को लेकर क्या कुछ आरोप Congress पार्टी पर लगाए गए हैं, छोड़े जाते हैं आपको उनके पूरे बयान।
पहले भी Congress लोकतंत्र का हत्या करते रही है, पीछे भी वो लोकतंत्र की हत्यारी पार्टी रही है और आपात स्थिति लगाकर इंदिरा जी ने तो हत्या की थी। अब उसी का दूसरा रूप अभी का Congress भी वही काम कर रही है। अब उनके नेताओं के खिलाफ कार्रवाई होती है तो उनको संवैधानिक संस्थानों पर प्रश्न उठाने का बात करते हैं। जब उनके लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, जब जेल और बेल वाली पार्टी बन गई है तो लोकतंत्र का हत्या का बात करते हैं, संवैधानिक जो संस्थान है उस पर प्रश्न चिन्ह उठाते हैं। इससे Congress को बचना होगा, नहीं तो जैसे आपात स्थिति के बाद जो Congress का हश्र हुआ था, अब उससे भी बुरा हश्र में ला दिया है। अब इससे बुरा और क्या हो सकता है। अभी भी Congress को सचेत होना चाहिए और नहीं सचेत होंगे कांग्रेसी लीडर तो और बुरा स्थिति देखने के लिए Congress तैयार रहे।
हिंदुस्तान में 25 जून 1975 को आपातकाल लागू किया गया। आपातकाल Congress पार्टी की श्रीमती इंदिरा गांधी ने लागू किया था और उस दिन हिंदुस्तान के आम नागरिकों का सभी तरह के संवैधानिक अधिकार छीन लिए गए थे, जिसमें एक प्रमुख नसबंदी का भी कार्यक्रम था। जिस प्रकार से पूरे देश में जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए नसबंदी कार्यक्रम चलाया गया, जनता में हाहाकार मच गया। आम जनता को, नौजवानों को खासकर पकड़ करके उनका जबरदस्ती नसबंदी कर दिया गया। इसके विरोध में देश में व्यापक आंदोलन छिड़ गया। और तो और श्री संजय गांधी जी, उन्होंने भी एक अपना कार्यक्रम अलग से चलाया। तमाम तरह के अधिकारों पर पाबंदियां लगा दी गई, जिसका नतीजा हुआ कि congress पार्टी आपातकाल की पर्याय बन गई और आज पूरे देश में congress पार्टी का कोई नाम लेवा नहीं है। congress पार्टी की नीतियों से आम जन कट गए हैं। congress पार्टी ने खास जमात के लोगों के लिए हितों की बात की। आज जिस प्रकार से लोकतांत्रिक तरीके से bihar में और देश में सत्ता से महरूम ऐसे समाज के लोग, सत्ता से वंचित ऐसे समाज के लोग जिनको कभी सत्ता नसीब नहीं हुआ, सत्ता के प्रमुख केंद्र पर नहीं बैठाया गया, आज bihar और देश में उनको उस स्थान पर बैठाया जा रहा है, उस स्थान पर उनको हक दिया जा रहा है जहां दिया जाना चाहिए था। आज bihar में ऐसे अति पिछड़ा समुदाय के लोग, दलित महादलित के लोग अपने संवैधानिक अधिकारों से लैस होकर के सत्ता के केंद्र में आज बने हुए हैं। ठीक आज उसी प्रकार देश की आदिवासी समुदाय की महिला द्रौपदी मुर्मू देश की प्रथम महिला आदिवासी राष्ट्रपति बनने जा रही हैं। ये congress के जमाने में ये सब काम संभव नहीं था, क्योंकि congress के जमाने में तो संवैधानिक अधिकार ही छीन लिए जा रहे थे। आज संवैधानिक अधिकार दिए जा रहे हैं। यह उपलब्धि है एनडीए और nitish kumar जी की। इसलिए मैं समझता हूं कि congress पार्टी का देश में आने वाले दिनों में, अभी तो यह हाल है, देश में और बुरा गति होने वाला है। congress पार्टी का कोई नाम लेवा नहीं बचेगा।